अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 6, आज हम यूनिट नंबर 10 का पेज नंबर 140 लेक्चर हमारा चौथा है, 4, लेक्चर नंबर 4। टॉपिक हमारे पास है drawing ऑफ ए perpendicular. हमने ड्रा करना है, कंस्ट्रक्ट करना है perpendicular, यानी ऊपर से नीचे की तरफ किसी भी Line segment की तरफ एक सीधी Line, बिल्कुल स्ट्रेट Line, perpendicular, जिसे हमने कल राइट भी कहा था, टू अ गिवन Line, जो Line हमें दी गई हो, from a point on it, उस Point से हमने perpendicular गिराना है जो कि दी गई Line के ऊपर मौजूद होगा। मिसाल के तौर पे हमारे पास PQ एक Line है, इस Line के ऊपर एक Point है और वो Point है O। इस Point से हमने इस Line के ऊपर perpendicular ड्रा करना है। स्टेप्स हमारे पास कुछ यूं होंगे कि हम कंपास के जरिए जो हमारे पास Point दिया गया है उस Point से एक आर्क लगा देंगे। कंपास के जरिए हमने एक आर्क लगाना है और ये आर्क इस Line को काटता हुआ गुजरे। I hope आपको ये बहुत अच्छे तरीके से नजर आ रहा होगा। इसके बाद हमने कंपास को थोड़ा सा और खोल सकते हैं और हमारे वो दो Point जो कि इस आर्क को लगाने से इस Line पे बने हैं, एक Point ये है आपके पास और दूसरा Point ये है आपके पास। इन दोनों Point से आपने आर्क लगाने हैं जो कि इसके अपोजिट हों। ये जो आर्क आपने लगाया है इस आर्क के अपोजिट उलट साइड पे लगाना है, दूसरी तरफ लगाने की जरूरत नहीं है। पहले Point पे रखा, ये हमने एक आर्क लगाया, फिर हमने कंपास को दूसरी साइड पे रखा और ये देखें हमने दूसरा आर्क लगा दिया। ये दोनों आर्क जिस Point पे एक दूसरे को काटते हैं उस Point को हम ओ के Point के साथ हम ज्वाइन करते हुए एक Line लगाएंगे।
अब आप देख लें जिस तरह बाइसेक्टर आप कर रहे थे, लेकिन बाइसेक्टर में ये था कि दो बराबर हिस्सों में, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता था Line segment को, लेकिन यहाँ हमारा टॉपिक है perpendicular गिराना। Draw of a perpendicular to a given line. PQ given line है, इस पे हमने ये perpendicular ड्रा किया है और कहां पर ड्रा करना है, उस Line पे जो Point हमें दिया गया है उस Point पे हमने ये perpendicular ड्रा किया है। चूंकि ये perpendicular है, it means कि यहाँ पर भी हमारे पास 90 डिग्री का एंगल बनेगा और दूसरी तरफ भी हमारे पास 90 डिग्री का एंगल बनेगा। इस हिसाब से अगर आप देखें आपकी एक्सरसाइज 10.2 में क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 आपके पास है ड्रा ए Line segment जिसकी मेजरमेंट 8 सेंटीमीटर है और नाम उसका XY है। कंस्ट्रक्ट ए perpendicular, उसके ऊपर हमने perpendicular ड्रा करना है एट Point Z, एक Point Z होगा ऑन it जो कि उसके ऊपर Line segment पे या Line पे मौजूद होगा, such that x z is equal to 3 centimeter। XY 8 centimeter है। सबसे पहले आप 8 सेंटीमीटर स्केल की मदद से 8 सेंटीमीटर आपने एक Line segment ड्रा किया। आपने 0 पे Point लगाया, 8 पे Point लगाया और इसे आपस में ज्वाइन कर दिया, XY बन गया। अब हमने इसी Line segment के ऊपर एक Point Z लेना है, लेकिन वो Z कितना होगा, XZ is equal to 3 centimetre, यानी X से वो Z जो है वो 3 सेंटीमीटर मेजरमेंट होगी। स्केल के जरिए हम 0 को X की जगह पर प्लेस करेंगे और यहाँ पर 3, क्योंकि XZ 3 centimetre है और ये हमने 3 पे एक Point लगा दिया। ये Point हमारे पास Z तैयार हो गया। इस तरह XY 8 centimetre था और XZ 3 centimetre है। और क्वेश्चन आपके पास ये है कि आपने फिर इस Z point पर perpendicular गिराना है। अब आपके पास वही तरीका इख्तियार करें, कंपास को थोड़ा सा खोल लें आप, आपने Z पे कंपास रखना है और एक आर्क लगाना है जो कि XY को दो पॉइंट्स पे कट करे। आपके पास एक Point ये है और दूसरा Point ये है। फिर आपने कंपास को थोड़ा सा ज्यादा खोल लिया और इन दो पॉइंट्स के पे पॉइंटर को रखकर आपने आर्क लगा लिया।
ये आर्क जिस Point पे काट रहा है उस Point को हम Z के साथ ज्वाइन करेंगे। इस तरह हमने ये XY पे perpendicular गिरा लिया है। मुझे उम्मीद है आप सबको ये बहुत अच्छा सा समझ आ गया होगा कि हम किसी भी Line segment के ऊपर अगर उसके ऊपर अगर कोई Point है तो उसके ऊपर कैसे perpendicular ड्रा किया जाता है। अब आप एक्सरसाइज 10.2 में क्वेश्चन नंबर 3 के 4 पार्ट्स, क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन नंबर 8, ये सब आपने नीट नोटबुक पे इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे तरीके से करने हैं। अल्लाह हाफिज़।